Hello guys, welcome back to our new video. Guys, जैसे कि आपको भी हमेशा मेरे जैसा फेस करना पड़ता है, यानी आपको मार्केट पर इलेक्ट्रॉनिक सामान नहीं मिलता है या एलईडीज नहीं मिलती है, लाइट्स नहीं मिलती है, तो आप लोग क्या करते हो, ऑनलाइन परचेस करते हो। तो अभी देखो मैंने फ्लिपकार्ट से काफ़ी अच्छी लाइट मैंने परचेस किया है, जो आपको लोकल मार्केट पर शायद उसे ज़्यादा रेट पर मिल जाए, लेकिन अभी आपको पता है दिवाली बिग बिलियन का सेल चल रहा है, तो उस पर आपको काफ़ी सस्ते में ये मिल जाएगा। कोई स्पॉन्सर नहीं है, बस ये मैं यूज करने के लिए लाया हूँ, क्योंकि आप सभी के लिए दीपावली के लिए वीडियोस को बनाना है, उसके लिए मैंने इस वाले लाइट्स को मैंने चूज़ किया है। हो सकता है ये आपके पास पहले से हो और नहीं होगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन से बाय कर लेना। क्या है इस पर कितना प्राइस पड़ा है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी देखो सबसे पहले अगर देखें तो ये नॉर्मल सा पैकेज है फ्लिपकार्ट का, आपको इस पर साफ साफ देखने को मिल जा रहा है। ये वेरीफाई होकर के भी आया है। तो चलो इसे सबसे पहले ओपन कर देते हैं। और देखो मैं ओपन आपके सामने कर रहा हूँ, कोई ऐसा मत बोलना फेक वीडियो है, वैसे इसमें क्या फेक हो सकता है, कुछ भी नहीं। यहाँ से देखो मैं अभी इसे यहाँ से कट कर दे रहा हूँ, क्योंकि ये पूरी तरह से कागज़ से पैकिंग हुआ है, तो लुक कुछ ऐसा होगा। अब देखो इसके अंदर पर कुछ भी नहीं है, इसे साइड रखते हैं। इस वाले पर देखो यहाँ पर एक प्लास्टिक पन्नी लगी हुई, जो कि इसका कंडीशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, देख सकते हो। इस पर मतलब कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। ये देखो, हाँ वैसे मैं रेट आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ। देखो रेट जो है वो 449 है, यानी कि लगभग 450 रुपये का ये ऑनलाइन पर नहीं बिक रहा है। सही जवाब है, ऑनलाइन पर 450 का नहीं बिक रहा है। और ये क्या है, चलो मैं दिखाता हूँ। ये देखो इसके अंदर पर हमें देखने को मिलता है काफ़ी सारे लाइट, और ये लाइट मैंने सिंपल सा मैंने ऑर्डर मैंने देखा, मुझे सेल लगा तो मैं इसे परचेस कर लिया हूँ। अभी मैं आपको एक एक करके लाइट को भी साथ में चेक करके दिखा दूंगा। तो देखो यहाँ पर मेरे पास है 12 वोल्ट की लाइट, और इस वाली लाइट की काफ़ी ज़्यादा डिमांड होती है, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी रोशनी भी इस पर मिल जाती है देखने के लिए, और साथ ही ये काफ़ी कम रेट में भी मिला है। अगर इसका रेट अगर समझे तो रेट इसका मुझे पड़ा है लगभग 180 रुपये का, और इस पर टोटल हमें 12 पीस देखने को मिल जाते हैं। और ये 12 पीस मुझे ज़रूरी था क्योंकि मुझे लेना था, क्योंकि आपके लिए दिवाली के लिए लाइट बनाना था, तो हमें ज़रूरत पड़ जाता है। देखो दो हमें यहाँ पर ग्रीन कलर का लाइट देखने को मिलता है, दो ब्लू देखने को मिलता है, दो आपको येलो देखने को मिल जाएगा, दो गुलाबी देखने को मिल जाएगा, दो आपका लाल और दो वाइट में है। बस यहाँ पर टोटल 12 पीसेस हैं, यानी कि अगर एक का रेट लगभग निकालें तो मेरे ख्याल से 16 या 17 रुपये के हिसाब से मुझे पड़ेगा, क्योंकि अगर एक रेट का मान लेते हैं अगर 20 रुपये ऐसे पड़ा है तो 20, 40, 60, 80, 100, यानी कि ज़्यादा ही पड़ जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर दो दो पीस है। लोकल मार्केट पर मैं इसे गया था लेने के लिए, मुझे 25 रुपये का एक पीस मिल रहा था, यानी कि दो का 50, यानी कि यहाँ पर प्रॉफिट मुझे कितना हुआ, यह है 50, 100, 150, 200 और ये हुआ टोटल 300। 300 हमें रुपए देने पड़ते हैं, लेकिन अभी मुझे मिला है सिर्फ और सिर्फ 180 या 90 रुपये के आसपास में। आपको लेना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन से ले लेना। और यहाँ पर आपको साफ साफ क्वालिटी देखने को मिल जाएगा कि DC 12 volt पर ये काम करता है। आपको दिख रहा है कि नहीं? इस पर नहीं दिखेगा ना, हाँ इस पर दिख जाएगा। ये देखो यहाँ पर आप देख सकते हो 12 वोल्ट साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है। और ये हमारा जो कितना है 2.5 2.4 वोल्टेज का है, यानी काफ़ी अच्छा हमें इस पर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो चलो अब हम इसे टेस्ट करते हैं, एक एक करके टेस्ट करके देख लेते हैं कि हमारा ये परफेक्ट काम भी कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो इसके लिए हमें 12 वोल्ट का सिंपल एडेप्टर यूज करेंगे और उससे हम इसकी जो ब्राइटनेस है उसे चेक करेंगे। चलो मैं एडेप्टर लेके आता हूँ। देखो यहाँ पर हमें 12 वोल्ट इनपुट इस पर देखने को मिल जाएगा। तो क्या करेंगे, अब एक एक बल्ब को चेक करना होगा। सबसे पहले हमें इसका वायर जो है उसे हमें छीलना पड़ेगा, यानी जितने भी LED हैं इन सारे LED का एक एक वायर हमें छील लेना होगा। जैसे कि यहाँ पर देखो दो वायर है, तो दोनों में से हमें एक यहाँ पर दो वायर को इस तरीके से होल्डर करना था, यहाँ क्या बोल रहा हूँ मैं, चलो यहाँ से वायर को छीन लेते हैं। यहाँ से ये छिल गया, यहाँ से भी छीन लेते हैं। ये देखो ये मैंने छीन लिया वाइट वाले को। अब वाइट वाले को सबसे पहले चेक करेंगे। यहाँ पर इस पर आ रहा है 12 वोल्ट। ये आप रेड वाला जो डॉट देख रहे हो ये प्लस है और डायरेक्ट पूरा वाइट वाला ग्राउंड है। तो इसे मैं यहाँ पर डाल दे रहा हूँ इसके अंदर, और ग्राउंड वाले को इसके साथ टच करेंगे। ओ भाई काफ़ी तेज ब्राइटनेस है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो मैंने इसे यहाँ पर सिंपली से टच किया और रुको यहाँ से ऐसे करते हैं। आप देखो, आप इसकी ब्राइटनेस को देख सकते हो, ब्राइटनेस काफ़ी तेज़ है और ये सिर्फ दो लाइट की ब्राइटनेस है। अगर इसे साइकिल पर लगाया जाए या इसे diwali light बनाई जाए ना तो आपको सोच नहीं सकते इसकी कितनी ज़्यादा ब्राइटनेस होगी। मैं तो अपने सेटअप पर इसे लगाने वाला हूँ और दिवाली पर भी काफ़ी अच्छे लाइट इसे बनाऊँगा, इतना तो मैं गारंटी से आपको बता ही देता हूँ। चलो वाइट वाला तो अच्छा खासा काम कर रहा है, यानी कि अब मैं इस पर 10 में से 10 नंबर देने वाला हूँ। अब मैं ब्लू वाले को चेक करने वाला हूँ। और जो भाई वीडियो को स्किप कर रहे हैं प्लीज़ स्किप मत करो, क्योंकि मैं आप सभी के लिए सिर्फ लाइट्स को ख़रीद रहा हूँ, क्योंकि आपके लिए वीडियो को बना करके मुझे देना था। ठीक है, तो आप लोग बस सपोर्ट कर दो, इतना ही मुझे चाहिए। अब चलो इसे चेक करते हैं। इसका ब्राइटनेस ठीक ख़राब है क्या? ओहो, ब्लू की लाइट देख सकते हो। ब्लू का लाइट जो है वो कुछ ऐसा है, ब्राइटनेस अगर इसे समझे तो अपने आंखों से तो नहीं समझ सकते हो। हाँ, वीडियो जब दिखेगी प्रोजेक्ट वाली उस टाइम पर आपको लाइट इसका प्रॉपर दिखने को मिल जाएगा। वैसे ब्लू आपको अभी क्लियर नहीं दिख रहा होगा, फिर भी इसका काफ़ी अच्छा ब्राइटनेस है। तो इससे मैं 8 नंबर देने वाला हूँ। आप चेक कर लेते हुए पिंक वाले को। वैसे ये पिंक जलेगा नहीं है, यानी कि ये गुलाबी जलने वाला नहीं है, क्योंकि आपको पता ही ये RGB नहीं है, जिसकी वजह से ये परफेक्ट जो हमें कलर है वो नहीं देगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसे छीन लेते हैं और इसे भी हमें 12 वोल्ट इनपुट देना है। तो इसे यहाँ पर लगा देता हूँ और ग्राउंड को मैं टच करता हूँ। ये देखो अब आप इसका जो ब्राइटनेस है वो आप लोग देख सकते हो। जो हमारा गुलाबी कलर का है ये परफेक्ट गुलाबी दे रहा है। मुझे नहीं लगा था कि ये अच्छी तरह से इस तरीके से लाइट देगा, लेकिन ये काफ़ी तेज़ ब्राइटनेस दे रहा है। और ये भी एक तरह से जो हमारा वाइट जिस तरीके से ग्लो किया था सेम उसी तरीके से ये भी काम कर रहा है। यानी कि ये इसका भी नंबर अगर देखें तो ये भी 10 में से मैं 10 देने वाला हूँ इस वाले नंबर को भी। अब चलो चेक करते हैं ग्रीन वाले को, क्योंकि सभी LED को चेक भी करना है कौन सा हमारा सही आया है कौन सा ख़राब है, क्योंकि मैंने ऑनलाइन परचेस किया है। और मुझे लग रहा है कि मुझे ये कम से कम 3 से 4 सेट मुझे ख़रीद लेना चाहिए था, क्योंकि ये काफ़ी सस्ता मिल रहा था ना। और हमें यहाँ पर टोटल 6 कलर भी देखने को मिल गए, तो बेनिफिट हमारा ज़्यादा ही था। ये देखो ये है ग्रीन वाला, ओहो देख सकते हो। ग्रीन वाले की बात करें तो ग्रीन कलर भी काफ़ी अच्छा है। वैसे ग्रीन काफ़ी लोग लगाते तो नहीं है क्योंकि ग्रीन बैकग्राउंड पर चल जाता है, ठीक नहीं लगता है। ये खासकर पेड़ पौधों के लिए बनाया जाता है ग्रीन कलर का लाइट, तो इसे अच्छी तरह से बैकग्राउंड पर यूज कर सकते हैं। अगर ग्रीन पर्दे का सीन चाहिए उस जगह पर हम इसे यूज कर सकते हैं। इसे मैं दूंगा 10 में से 9 नंबर, ठीक है। अब बचा लास्ट हमारा 2 लाइट, एक हमारा रेड बचा हुआ है और ये हमारा येलो बचा हुआ है। तो चलो मैं पहले येलो वाले को चेक कर लेता हूँ, देखते हैं इसका कैसा लुक आता है। यहाँ से वायर को मैं थोड़ा छीन ले रहा हूँ। और भाइयों मुझे आप लोग बताओ कि इसे क्या सभी लाइट्स को छत पर लगाया जा सकता है और कैसा लुक आएगा। और आगे भी काफ़ी सारे वीडियोस आएंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना, ठीक है। अब देखो ये है ऑरेंज, पीला मैंने सोचा था कि देखो इसका जो कवर है वही पीला यानी येलो कलर का है, लेकिन जब ये ग्लो कर रहा है ना तो यहाँ पर ये ऑरेंज ग्लो कर रहा है, यानी कि ये पीला नहीं है, ऑरेंज कलर का ही हमें मिल गया है, पीला बिल्कुल भी नहीं है। तो एक तो थोड़ा सा हमें देखने को मिल गया कुछ ऐसा है। अब बाकी आपकी मर्जी है, आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करोगे या नहीं करोगे। वैसे सपोर्ट अगर करते हो तो मैं आपके कमेंट्स पर भी वीडियो बनाता हूँ, आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी सारे वीडियो हैं जो मैंने अपलोड किया हुआ है। अभी देखो ये ऑरेंज कलर का ग्लो कर रहा है, यहाँ पर green colour sorry yellow colour का बोल करके ऑरेंज कलर का ग्लो कर रहा है। तो मैं इसे 10 में से 5 नंबर देने वाला हूँ, क्योंकि ब्राइटनेस को भी देखना था, ब्राइटनेस तो काफ़ी अच्छा है। अब लास्ट हमारा ये रेड वाला है, अब रेड वाले को चेक कर लेते हैं कि रेड हमारा कैसा है। और हाँ मैं आपको बता देता हूँ, रेड कलर और ब्लू कलर ये दोनों जो है वो ब्राइटनेस काफ़ी अच्छे देते हैं और ये काफ़ी कम वोल्टेज भी खींचते हैं, यानी कि एम्पियर काफ़ी कम उस पर आएगा, तो आसानी से ये कम वोल्टेज पर भी चल जाएगा, इसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो ये रेड है, अब मुझे रेड ये लग ही नहीं रहा है, क्यों? कैमरे पर तो आपको लाल दिख भी रहा होगा, लेकिन ये ओरिजिनल में देखा जाए तो ये भी हमारा हल्का गुलाबी है या गाढ़ा आप बोल सकते हो कि ज़्यादा जो गाढ़ा वाला रंग होता है, लाल कलर जो होता है, कुछ वैसा काम कर रहा है। ये कॉम्बो है लाल और गुलाबी का, कुछ ऐसा काम कर रहा है, यानी कि ये भी मतलब अच्छा है। आप लेना चाहते हो नीचे डिस्क्रिप्शन से ले सकते हो। बाकी मैंने आपको 6 कलर्स को मैंने चेक करके दिखा दिया, और हो सकता है आपको प्राइस अभी और भी कम देखने को मिले। जब तक दिवाली ख़त्म नहीं होगा तब तक आपको ये सारे लाइट्स अवेलेबल मिल जाएंगे, और नीचे डिस्क्रिप्शन से आप इसे बाई कर सकते हो, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नए प्रोजेक्ट्स के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।